नमश्कार दोस्तों एलीट इंजिनियर्स के यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है दोस्तों आज जो मॉडल हम लोग आपके लिए लेके आए हैं ये है वन एच्पी विद हंडर्ड लीटर टेंग ये मॉडल काफी सारे दोस्तों की डिमान थी क्योंगा ऐसा मॉडल लेकर आए है जो एकड्यूनिकली उनके दारे में हो और छोटा मॉडल हो जारातर ये मॉडल जो है वो शौपस के लिए और छोटे कामों के लिए यूस किають जाता है तो दोस्तो आज आपके लिए model लेके आए हैं 1 HP with 200 pound tank 100 इसको लीटर भी बोल देते हैं और 200 pound इसकी जो capacity होती है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको air compressor की specifications कौन-कौन से हमने parts यूज किये हैं इसमें और कौन-कौन सी company के हमने इसमें जो external parts हैं वो हमने outsourcing की है वो सारी आपको जान करी देंगे वीडियो शुरू होने से पहले दोस्तो आप चैनल को subscribe कर दीजिए और वीडियो को like और share भी जरूर करिए सो दोस्तो चलते हैं वीडियो में आगे यह जो model दोस्तो आप देख सकते देख रहे हो इस model में 1 HP air compressor लगा हुआ है 68 mm piston होता है single stage single slender air compressor है दोस्तो यह इसका जो maximum pressure आपको मिलने वाला है वो होगा 8 bar और इसकी displacement आपको मिलेंगी 5.5 cm आपको displacement मिलेंगी सो दोस्तो सबसे पहले इसका overview देख लेते हैं कौन-कौन से हमने parts इसमें यूज किया है सबसे पहले air compressor होता है जैसे आपको बता दिया है single stage air compressor है 68 mm का इसमें piston है लगबग जो इसकी rpms होते हैं इस compressor के 500 के around आपको मिलेंगे आगे चलते हैं दोस्तो इसमें alpha का हमने pressure से use किया हुआ है जो कि अपने आप जब इसका pressure fill up हो जाएगा तो अपने आप ये auto cut इसको कर देगा नमबर 3 पे दोस्तो इसका जो air receiver tank है ये 100 liter capacity का आपको tank इसके साथ मिलेगा 3.2 mm की sheet के साथ ये automatic welder tank होता है जो कि हमने pressure tested इसको किया होता है काफी high quality का हम इसमें tank fuse करते हैं और नमबर 3 पे दोस्तो इस model के साथ 1 HP motor लगी हुई है 1 HP 3 face motor इस model के साथ आपको दिख रही है इसमें अगर किसी customer को demand हो viewers को demand हो कि single face motor चाहिए तो वो भी available हो जाएगा वीडियो के last में आपको जो भी इनका difference रहेगा price का वो आपको mention कर देंगे तो दोस्तो आगे चलते हैं इस वीडियो में कि जादातर viewers पूछते थे कि आप applications क्यों नहीं बताते air compressor के साथ तो आज की इस वीडियो में क्या कौन-कौन सी application के लिए ये model यूज होगा आपको वो भी बताएंगे सबसे पहले तो दोस्तो ये जो model है service stations के लिए model ये काफ़ी अगर आपका start-up है तो service station के लिए ये model आपको काफ़ी convenient रहेगा economically भी आपको सही रहेगा ये अगर आपकी कोई tire shop है आपने tires replace करते हो या scooter और bike के आप tire में आपने हवा भरनी है पेंचर का काम करना है तो उसके लिए भी ये सही रहेगा बाकी कोई applications हो गई दोस्तो जैसे air dusting करनी है आपने सिर्फ service station के उपर gun चलानी है या आप industry के लिए use करना चाते हो तो इसके उपर वो भी काम हो जाएगा बाकी दोस्तो 8 kg इसका maximum pressure रहेगा कोई भी आपकी application ऐसी है जो 7.5 और 8 kg तक चलनी है जैसे impact range और गयरा जो होते हैं nut board खोलने के लिए वो भी इस model के साथ चल सकते हैं लेकिन क्या होता है कि impact range की जो consumption होती है वो काफी जादा होती है लगबग 6 CFM उन्होंने consume करना है तो उसके according ये unit थोड़ा छोटा रह सकता है लेकिन अगर आपने उसको आपका duty cycle जो काम करने का वो कम है आपने 30% ही use करना है सारे दिन में तो आपके लिए ये unit जो है वो सही रहेगा बाकी कोई pneumatic machines होगी जहां पे slender ने operate करना है 8 kg pressure तक ये unit आपके लिए सही रहेगा तो दोस्तों वीडियो के final में जैसे कि आपको बताया था कि हम लोग आज इसका price जुरूर mention करेंगे तो दोस्तों ये जो model आप देख सकते हो ये model three face motor के साथ है और इसका जो आपको final price आपको मिलेगा 28,000 के around ये unit आपको cost करने वाला है 28,000 include GST अगर आप ये वीडियो आज से साल और दो साल बाद या 6 महीने के बाद अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो price में थोड़ा बहुता difference आपको मिलेगा तो आप जो final price है वो negotiable होगा और final price आप एक बार call करके या हमारे whatsapp number जो हमने description में दिया हुआ है उसमें call करके आप इसको finalize कर सकते हो तो दोस्तों single face motor के साथ कोई जाला difference नहीं होता 1000 आपको plus मिलेगा जानि कि यह जो model है single face motor के साथ आपको 29,000 include GST पढ़ेगा तो price दोस्तों इसका काफी अच्छा है जो कि हमारी company काफी discount में देती है और price जैसे मैंने आपको पहले बताया कि यह negotiable है तो आप price call करके या message करके आप negotiate हमारे साथ कर सकते हो सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही और भी topics लेके आएंगे और भी compressors लेके आएंगे आपके लिए तो वीडियो को दोस्तों like और share ज़रूर करिए और channel को subscribe ज़रूर करिए अगर आपने हमारे साथ contact करना है तो आपको वीडियो वीडियो के नीचे आप description में जाईए वहाँ पे आपको हमारा contact हमारा WhatsApp का नंबर और हमारा email ID मिल जाएगा तो आप वहाँ पे भी जाके हमारे साथ जो है contact बना सकते हो वीडियो को जारा से जारा share करें दोस्तों और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद